हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे दावतों वाली murg biryani यानी chicken biryani और देखेंगे इसमें ऐसे क्या सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स डालते हैं जिससे इनका जायका बहुत ही ज़्यादा लजीज होता है। इसके लिए सबसे पहले आप चिकन ले लें। यहाँ मैंने 500 ग्राम चिकन लिया है, उसे मैंने अच्छे से धोकर रखा है। फर्स्ट स्टेप है मैरिनेशन। इसके लिए आप इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर डालिए, साथ में इसमें डालिए आप अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच। ये मैंने अदरक और लहसुन को घर में ही कूट लिया है, आप चाहें तो इसका पेस्ट भी बना सकते हैं। एक नींबू का पूरा रस, नमक नमक आप अपने स्वाद के अनुसार लें। और हम इसमें ऊपर डालेंगे दही। ये थोड़ी गाढ़ी दही है जिसे हंग कट कहते हैं, दो बड़े चम्मच। और इन सबको मिलाकर आप अच्छे से इसे मिक्स कर लें और ढक कर इन्हें साइड कर दें। ये एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स है जिसकी, जिसका लिंक मैं आपको शेयर कर दूँगी। यही इसी से वो टेस्टी सा जायका आता है। अब एक पैन लेंगे, उसमें हम दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाए इसमें हम डालेंगे खड़े मसाले, 10-12 गोल मिर्च, एक इंच लकड़ी, एक चम्मच ज़ीरा, एक इलायची और एक तेज़पत्ता। इन सब चीज़ों को डाल के हम इसे सौटे करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ी प्याज, बारीक लंबी बारीक कटी हुई। अब इसे भी डाल के हम ऑनियन को, जो प्याज है उसे हम पूरा गोल्डन होने तक, क्रिस्पी होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। जैसे ही प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए, इस तरीके से हो जाए, तो जो हमने मैरि अदरक लहसुन का हम पेस्ट डालेंगे, सॉरी यहाँ मैंने आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है क्योंकि मैंने मैरिनेशन में एक चम्मच डाला है। याद रखें, Biryani बनाते समय या कुछ भी चिकन बनाते समय अदरक लहसुन के पेस्ट का आप अच्छा ध्यान रखें, इसे कम बिल्कुल ना करें। उसके बाद हम डाल देंगे अपना पूरा मैरिनेटेड चिकन और तेज़ आंच में आपको इसे कम से कम 10 मिनट तक लगातार चलाते हुए भूनना है। 10 मिनट हो गए हैं। अब मैं इसमें डालूँगी दो बड़े टमाटर और दो हरी मिर्च, और जो मिर्च है वो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप घटा और बढ़ा सकते हैं। अब हल्की सी आंच स्लो करके टमाटर गलने तक आप इसे पकाइए। ये जो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है इसका लिंक मैं आपको शेयर करूँगी। यही वो सीक्रेट मसाला है जो मैंने बनाया है जिससे जायका में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आप इसे डाल दें और पूरे चिकन को इस मसालों में भून लें। आप इसे धीरे धीमे आंच पे भूनते जाएँ जब तक कि इसे तेल ना छोड़े और चिकन जो है वो पूरा गल ना जाए। बीच बीच में चलाते रहें, ढककर पकाएं। इसे पकने में कम से कम हमें 10 मिनट से 12 मिनट लगेंगे। चिकन जो है बन गया है। थोड़ा सा धनिया पत्ती डालकर आप इसे यूं ही भी खा सकते हैं। इसका जायका भी बहुत ही ज़्यादा लजीज होता है, लेकिन क्योंकि हम Biryani बना रहे हैं, अब हम चलते हैं चावल पकाने के लिए। चावल के लिए आप कोई भी ब्रांड का चावल ले सकते हैं। एक कुकर लीजिए, साफ़ धुला चावल, यहाँ मैंने ढाई ग्लास चावल लिया है, धोकर सफ रख दिया है साइड में। अब एक कुकर में आप दो ग्लास पानी डालिए, कुछ खड़े मसाले जैसे दो तीन तेज पत्ते, दो बड़ा इलायचा, जावित्री, एक इंच का दालचीनी और चार पाँच गोल मिर्च ये डालिए, धनिया पत्ती, पुदीना पत्ती और मिर्ची ये भी आप डाल दीजिए एक एक कप। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, लेकिन थोड़ा ज़्यादा डालिए क्योंकि नमक अगर चावल में ना भीगे तो बिरयानी फीकी लगती है। अब जो चावल आपने भिगो के रखे थे, जैसे ही एक उबाल आ जाए इन पूरे मसालों में कुकर में, ये चावल को भी आप पूरा डाल दीजिए। एक सीटी आने तक पकाइए और इसे रख दीजिए। जब ठंडा हो जाए तब हम इसे दम करेंगे। एक कुकर में या बड़ी तली वाली आपकी जो भी कढ़ाई है उसमें पहला लेयर आप चिकन का डालिए, फिर चावल डालिए, थोड़ा सा गरम मसाला, भुनी हुई प्याज डालिए, थोड़ी धनिया पत्ती, मिर्ची डालिए और ऐसी पूरे लेयर्स आप बना लीजिए। ऊपर से थोड़ा आप कलर डाल सकते हैं और आप इसे एक तवे पर, पहले तवे को पाँच मिनट के लिए तेज़ गरम कर लीजिए, फिर अपने इस कुकर को रख के ढक कर आप इसे कम से कम तीस मिनट के लिए, पहले पाँच मिनट तेज़ आंच में, फिर स्लो आंच में पाँच मिनट, फिर इसे ऑफ फ्लेम को ऑफ करके आप तीस मिनट के लिए इसे दम पे चढ़ा दीजिए। इस तरीके से आप कवर कर लीजिए। कई लोग कपड़े से भी या कई लोग आटे से भी कवर करते हैं, पर मैं बस ऐसे ही ऊपर बस लिड लगा देती हूँ। ये कुछ मिर्ची हैं जो मैंने फ्राई की है हल्की सी हल्दी और नमक लगा के। अब जब ये पूरा बिरयानी तीस मिनट में हो जाए दम, तो आप इसे मिक्स कर लीजिए हल्के हाथों से ताकि चावल और पीसेस टूटे नहीं। और ऊपर से जो मिर्ची तली है आपने उसे आप गार्निश करिए और गर्मा गर्म आप इसे सर्व करिए कर्ड रायता के साथ या फिर आप किसी करी के साथ या फिर आप इसे और भी अपने मनपसंद के कुछ सालन बना सकते हैं उसके साथ और अपने घर में एंजॉय करिए। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे ज़रूर बताइए। खाने में बहुत ही ज़्यादा laziz biryani होती है। आपने मेरा वीडियो देखा इसके लिए थैंक यू.